हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2023 की Love Tarot Reading। और इस रीडिंग में मैं खास मैसेजेस के कार्ड्स यूज़ कर रही हूँ और इन मैसेजेस के थ्रू हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं, फीलिंग्स हैं, थॉट्स हैं आपके लिए, इस Relationship के लिए, जो हो सकता है वो आपको कहते हैं या फिर नहीं भी कहते हैं, यानी कि मन ही मन सीक्रेटली वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका सन साइन हो या फिर आपका मून साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं फरवरी 2023 की Love Tarot Reading। Libras, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं और फरवरी मंथ के लिए मेरे पास यहाँ पे फोर सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे, थर्ड में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है, and fourth set of cards में हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं या फिर क्या सीक्रेट थॉट प्रोसेस है आपके लिए। तो आपसे शुरू करते हैं Libras, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एम्प्रेस रिवर्स। और कहीं ये कार्ड Love, केयर की बात करता है, कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, क्योंकि यहाँ पे ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कुछ Libras के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner के लिए बहुत एक केयर, बहुत एक Love महसूस कर रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि ओवर Love, ओवर केयर महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक डिस्कम्फर्ट रह रहा है। या फिर कुछ Libras के लिए हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि भाई पीछे आपने बहुत अपने Partner के लिए किया एंड इन द प्रोसेस आपने खुद को निगलेक्ट किया, आप सेल्फ Love नहीं प्रैक्टिस कर पाए, या अगेन मैं कहूँगी आपने सेल्फ को इग्नोर किया और आप कहीं फरवरी स्टार्टिंग में खुद पे अटेंशन देना चाह रहे हैं, self care, self love practice करना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी आप कर रहे हैं, डीपर लेवल के लिए बर्ड्स का कार्ड कहता है छोटी मोटी एंग्जाइटी, छोटी मोटी एक एंग्शियस एनर्जीज या फिर छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी आप महसूस कर रहे हैं। कुछ Libras के लिए हो सकता है कि Partner की तरफ से किसी फ़ोन कॉल को आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या फिर आपने Partner से कोई कॉन्वर्सेशन करी, कोई बातचीत करी जिसकी वजह से एक डिस्कम्फर्ट रह रहा है। और देखिए इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी four of swords and bear के कार्ड्स कहते हैं कि आप विड्रॉ करना चाह रहे हैं या विड्रॉ कर रहे हैं, यानी कि आप उतने एक्शंस, उतने इनिशिएटिव्स अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए नहीं करते हुए दिख रहे हैं। एंड हो सकता है कि मन ही मन एक सोच भी चल रही है, बहुत ग्रेट आप नहीं फील कर रहे हैं, या you know again आपको ऐसा लग सकता है कि भाई थोड़ा सा ना एक ब्रेक दे देना चाहिए, थोड़ा सा एक पॉज दे देना चाहिए और you know इसी से ही चीज़ें कहीं सॉल्व होंगी, मसले बेटर होंगे। आप जो भी एक डिस्कम्फर्ट महसूस कर रहे हैं या एंग्शियस एनर्जीज महसूस कर रहे हैं या अगर छोटा-मोटा एक रेस्टलेसनेस महसूस कर रहे हैं, और देखिए ख़ास ध्यान दें, मैंने बोला है छोटा-मोटा रेस्टलेसनेस, क्योंकि बर्ड्स बहुत ही एक छोटे-मोटे इश्यूज़, छोटे-मोटे मसलों की बात करती हैं। तो फिर से मैं कहूँगी जो भी इश्यूज़ आप महसूस कर रहे हैं आप उनसे बाहर निकल पाएंगे। And page of pentacles reverse का कार्ड कहता है या तो कुछ Libras over practical, over realistic हो रहे हैं और नहीं हो पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप ओवर रियलिस्टिक, ओवर प्रैक्टिकल हो रहे हैं। दोनों ही सिनेरियो में आपकी इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, या फिर Libras आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ों को बहुत आसानी से सॉल्व किया जा सकता था बातचीत करके, जो आप नहीं कर पाए या फिर जो नहीं सॉल्व हुई और कहीं इमेच्योर एनर्जीज़ की वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं। ऐसा कुछ Libras एंड ऑफ फरवरी में या फरवरी मंथ में महसूस कर सकते हैं। और देखिए कुछ Libras के लिए हो भी सकता है कि यहाँ पर कार्ड्स कह रहे हैं कि बातचीत करके मुद्दे सॉल्व हो सकते हैं, तो अगर ऐसा आप भी पाएँ Libras, इस चीज़ का ख्याल रखें। और कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन आपको ऐसा लग रहा है कि काश बातचीत कर ली होती या कम्युनिकेशन ठीक होता आप दोनों के बीच में या मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होती तो चीज़ें बेटर हो सकती थी और इमेच्योर एनर्जीज़ आपकी या आपके Partner की रहीं। इनफैक्ट देखिए अगर मैं कार्ड्स देखूँ तो आप दोनों की ही किसी न किसी लेवल पे एक इमेच्योर एनर्जीज़ दिख रही हैं। और अब देखते हैं Libras के आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं clover and ten of pentacles reverse. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फरवरी स्टार्टिंग में आपके Partner कहीं चीज़ों को लेकर काफ़ी पॉजिटिव रहते हुए दिख रहे हैं या फिर एक फ़न, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट वाली उनकी एनर्जीज रह रही हैं, लेकिन साथ ही साथ उनकी फैमिली की इंटरफेरेंस, इन्वॉल्वमेंट रह रही है या फिर उनका अपनी फैमिली पे ज़्यादा फोकस रह रहा है। या कुछ Libras के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि उनके you know life में कोई फैमिली गेट टुगेदर है, कोई फैमिली इवेंट है जिसको लेकर एक एक्साइटमेंट है, एक एंथुजियाज्म है, लेकिन छोटे-मोटे इश्यूज, मसले भी हैं। एंड देखिए मैं सब Libras के Partner की बात नहीं कर रही हूँ, कुछ Libras के Partner के लिए हो सकता है कि मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड एक सोच चल रही है, छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं।
एंड मिड ऑफ फेब्रुअरी के लिए seven of pentacles reverse and fish के कार्ड्स कहते हैं कि एक डीप थिंकिंग में वो रहते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा, अगेन मैं कहूँगी डीपली वो सोच रहे हैं और कोई डिसीजन हो सकता है उनको लेना है, कोई चॉइस लेनी है, उनके लिए इतना आसान नहीं हो रहा है। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि वो कहीं मिड फेब्रुअरी में या फेब्रुअरी मंथ में अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पा सकते हैं, जहाँ पे उनको समझ में नहीं आ रहा कि भाई नेक्स्ट क्या कोर्स ऑफ एक्शन लें, क्या डायरेक्शन लें, क्या करना चाहिए, जो भी सिचुएशन, जो भी सर्कमस्टांस है, और वो पॉसिबिलिटीज़ के बारे में सोच रहे हैं कि क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, क्या-क्या ऑप्शंस हो सकती हैं। और बहुत कम लिब्रास, अगेन मैं कहूँगी बहुत ही कम लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि आपके अलावा एक हेल्दी बातचीत, एक हेल्दी कनेक्शंस वो और भी रखना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड एक सोच रह रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वो ऐसा कर रहे हैं, बट उसी से रिलेटेड एक सोच उनके मन में रहती हुई दिख रही है। एंड देखिए जो भी हो, कहीं एंड ऑफ फेब्रुअरी के लिए coffin and page of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कोई चीज़ या तो वो एंड कर रहे हैं या फिर कोई एंडिंग उनकी तरफ से हो रही है या उनकी लाइफ में कोई एंडिंग हो रही है जिसको लेकर किसी लेवल पे एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी वो महसूस कर रहे हैं और कहीं किसी चीज़ को लुक फॉरवर्ड भी करना चाह रहे हैं, एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड भी हो सकता है छोटी-मोटी एक एंग्जाइटी, छोटी-मोटी एक रेस्टलेसनेस वो महसूस कर रहे हैं, या तो ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रह रहा है। एंड देखिए ये एंडिंग बिगनिंग सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है लिब्रास के आपके Partner की लाइफ में ही कोई एंडिंग बिगनिंग हो रही है। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि जो भी इश्यूज मसले हैं उनको एंड करके वो आपके साथ चीज़ों को बेटर करना चाहते हैं, आपके साथ अपना कनेक्शन, अपना Relationship स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं और उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, लेकिन कहीं उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं या फिर एक इमेच्योर एक्शंस, एक इमेच्योर इनिशिएटिव्स उनकी तरफ से ज़्यादा रह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कुछ लिब्रास, बहुत ही कम लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि इस Relationship को किसी लेवल पे वो एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वो आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ पा रहे हैं, लेकिन ऐसी एक सोच कुछ लिब्रास के Partner के लिए रहती हुई दिख रही है। और अब देखते हैं लिब्रास की फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी स्टार्टिंग में काफ़ी एक लविंग केयरिंग एनर्जीज रह रही हैं। हो सकता है बहुत एक रोमांटिक बातें हो रही हैं, आप लोग एक दूसरे को लेकर इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, कहीं शेरो शायरी हो रही है, पोइट्री हो रही है। फिर से कहूँगी फीलिंग्स, लव आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक्सप्रेस कर रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको डीपर लेवल पे लग रहा है कि Partner की वजह से आपको एक नेम फेम मिला। Name fame I know is a very very heavy word, आपके लिए चीज़ें बेटर रहीं। एंड देखिए कहीं मिड फरवरी के लिए Lily and king of swords के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं और इसीलिए शायद एक लॉजिकल अप्रोच आप लोग रखते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ऐसा भी मैं कह सकती हूँ कि स्टार्टिंग ऑफ फरवरी में बहुत इमोशनल हो रहे हैं और फिर कहीं इमोशंस को कंट्रोल करके लॉजिकली भी चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर हार्ट और माइंड का बैलेंस रह रहा है। देखिए आप दोनों के कार्ड्स देखें तो एक इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन यहाँ पर Lily and king of swords के कार्ड्स कहते हैं कि मैच्योरिटी से चीज़ें डील करना चाह रहे हैं या फिर कोई मैच्योर मेल फिगर हैं या Relationship में जो भी मेल हैं हो सकता है वो थोड़ी मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक क्लैरिटी रखते हुए दिख रहे हैं, एक डिटैचमेंट के साथ और कहीं you know again मैं कहूँगी माइंड से चीज़ों को समझते हुए, चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हुए, चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए एंड ऑफ फरवरी में लिब्राज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक स्टक महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे लिटरली किसी चीज़ से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ एक फ़िक्र, एक चिंता रह रही है। देखिए माइस का कार्ड कहीं कुतरने की बात करता है, अच्छा खासा कपड़ा माइस कुतर के यानी कि चूहा कुतर के उसको ख़राब कर देता है। तो ये कार्ड एक मैसेज ये भी देता है कि एक जैसे बोलते हैं ना कि चुन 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 करके एक टेंशन या छोटी छोटी चीज़ें बॉदर कर रही हैं, छोटी छोटी चीज़ें इरिटेट कर रही हैं, और अगर ऐसा आप लिब्रास पाएँ या फिर आपके Partner की एनर्जीज हो तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड देखिए फिर से इस तरीके की एक डीपर लेवल के लिए फ़िक्र, चिंता, चुन चुन या मतलब बिल्कुल जैसे छोटी छोटी सी चीज़ों में रहती हुई दिख रही है और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक स्टक एनर्जीज़ हैं। हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज़ हो रहे हैं, relocation, change of place, change of residence कुछ लिब्राज या फिर उनके Partner के लिए रह रहा है या उससे रिलेटेड प्लानिंग चल रही है और इसी से रिलेटेड हो सकता है कि Relationship में भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हों। देखिए यहाँ पे पॉसिबल नहीं है कि सब लिब्राज या फिर उनके Partner की लाइफ में change of place, change of residence हो। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ लिब्राज के Partner के लिए मुझे रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए जैसे कि अभी बताया ट्रैवल रह सकती है। ओवरऑल के लिए आगे बढ़ना चाह रहे हैं, किसी चीज़ से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, एक मूवमेंट नहीं हो पा रही है और स्टक महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं लिब्राज कि आपके Partner के क्या सीक्रेट थॉट प्रोसेस, क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं आपके लिए इस Relationship के लिए।
तो देखिए फिर से मैं कहूँगी बहुत सारे लिब्राज देख रहे हैं और पॉसिबल नहीं है कि हर मैसेज हर Libra के साथ रेजोनेट करे। तो देखिए यहाँ पे तीन मैंने मैसेजेस के कार्ड्स निकाले हैं। जो मैसेज आपकी सिचुएशन में एप्लीकेबल हो, आपके साथ रेजोनेट करे, आप कनेक्ट कर पाएँ उसको आप रख लें, जिसके साथ आप नहीं कनेक्ट कर पाएँ उसको आप लेट गो कर दें। तो सबसे पहला मैसेज है, I feel like giving up, I can't seem to find a way to make us work, I am emotionally burnt out. तो देखिए हो सकता है कि जो भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रह रहे हैं लिब्रास, आपके Partner को ऐसे लग रहा है कि बस अब और स्ट्रेंथ और स्टैमिना नहीं है आगे बढ़ने का, तो कहीं गिव अप यू नो करने वाली एनर्जीज़ हैं या करते हुए दिख रहे हैं, उनको लग रहा है कि कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा है कि कैसे हम इस Relationship को वर्कआउट करें, और इमोशनली अब बहुत ज़्यादा हार्ड हो रहा है, इमोशनली बहुत इश्यूज़ वो फील कर रहे हैं। एंड सेकेंड मैसेज है, distance between us has made me realise just how important you are to me, I made the wrong decisions. तो पीछे देखिए कुछ चीज़ें अगर उनकी तरफ से रॉन्ग रही हैं, उन्होंने कुछ रॉन्ग डिसीजंस और चॉइसेस लिए, तो बहुत क्लियरली वो इस चीज़ को मन ही मन रियलाइज़ कर रहे हैं और आपकी एक कदर, आपकी एक वैल्यू, आपकी एक इम्पोर्टेंस वो महसूस कर रहे हैं आपसे दूर होके, आपसे थोड़ा सा डिस्टेंट होके। एंड यहाँ पे देखिए सब लिब्राज के Partner के लिए डिफरेंट एक डिस्टेंस रह सकता है, कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है, और हमने देखा भी कि ट्रैवल या तो कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं। तो देखिए अगेन कुछ के लिए एक फिजिकल लेवल पे डिस्टेंस हो सकता है जहाँ पे आप लोग एक दूसरे से फिजिकली दूर रहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक ही जगह पे रहते हैं लेकिन उतनी बातचीत नहीं हो रही है, एक उतना इमोशनल मेंटल लेवल पे डिस्टेंस आया। तो जो भी डिस्टेंस आया that has helped them realise your importance Libras. And third message है, I am feeling hopeful about us, I have awakened to our connection. तो देखिए हमने यहाँ पे एक कार्ड में देखा था कि वो गिव अप करना चाह रहे हैं या ऐसा वो महसूस कर रहे हैं, और दूसरा कार्ड कहीं बोलता है आई एम फीलिंग होपफुल। तो कॉन्ट्ररी से मैसेजेस हैं, बट अगर आप थोड़ा सा पॉज करके अपनी एनर्जीज़ को भी कितनी बारी रियलाइज़ करें तो एक पल में हम कुछ और सोचते हैं, दूसरे पल में कुछ और सोचते हैं। तो कुछ लिब्रास के Partner के लिए मिक्स एनर्जीज़ हो सकती हैं जहाँ पे सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस की वजह से कभी-कभी उन्हें बिल्कुल लगता है जैसे गिव अप कर दो, लेकिन फिर कोई चीज़ होती है जिसकी वजह से उनकी एक उम्मीद जागती है, वो होपफुल होते हैं। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए देखिए गिविंग अप वाला मैसेज रह सकता है और कुछ के लिए होपफुल वाला रह सकता है। जैसे कि आपको बताया ये जनरल रीडिंग है, सब लिब्रास के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए फरवरी 2023 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।